हाय दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक और नए वीडियो में। दोस्तों, क्या आपके गूगल क्रोम में भी वेबसाइट जो है ओपन नहीं हो रहा है और आप इस चीज़ को लेकर बहुत परेशान हो चुके हैं और आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो आप सही वीडियो पर आए हैं। आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह गूगल क्रोम में website not opening problem को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसके लिए मैं अब आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और वहाँ पर दिखाता हूँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है। हाँ तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपने मोबाइल की स्क्रीन लगा दी है। पहले तो आपको प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ से आपको सर्च करना है गूगल क्रोम। अगर आपने अभी तक अपने गूगल क्रोम ऐप को अपडेट नहीं किया है तो यहाँ से अपडेट कर लीजिए, क्योंकि इसके कारण भी कई बार वेबसाइट जो है ओपन नहीं होता है। तो यहाँ से आपको गूगल क्रोम अपडेट कर लेना है। दोस्तों, अब मैं आपको दूसरी सेटिंग बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको गूगल क्रोम एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे ही आप गूगल क्रोम एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो ऊपर आपको ये एरो मार्क दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं safe browsing enhanced protection is on, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको थर्ड वाले ऑप्शन को चूज़ करना है। तो यहाँ से आपको सेफ ब्राउजिंग को टर्न ऑफ कर लेना है, तो इसको यहाँ से टर्न ऑफ कर लीजिए। और नीचे आपको और एक ऑप्शन दिखाई देगा, always use secure connection, upgrade navigation to H T T P S and warn you before loading site that don't support it. तो अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिए। जैसे आप इन दोनों सेटिंग को करेंगे तो अब आपको बैक आ जाना है और फिर से उस वेबसाइट पर विजिट करना है। अब आपके गूगल क्रोम में वो वेबसाइट ओपन होगा। हाँ तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आप इन स्टेप्स को फॉलो करके गूगल क्रोम में website not opening problem को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching it.